फेसबुक प्रोफाइल को डिलीट कैसे कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, आज के इसी वीडियो में जानेंगे कि अपने मोबाइल में फेसबुक पर हमने कोई भी DP को सेट करके रखे हैं या आपने कोई प्रोफाइल फ़ोटो को सेट करके रखा है, उसको डिलीट कैसे कर सकते हैं। एक सब्सक्राइबर ने मेरे को कमेंट करके बताया था कि मैंने फेसबुक पर अपना फ़ोटो सेट करके रखा है, मैं उसको डिलीट नहीं कर पा रहा हूँ, वो डिलीट का बटन भी मेरे को कहीं नहीं मिल रहा। तो अपने मोबाइल में प्रोफाइल फ़ोटो को डिलीट कैसे कर सकते हैं, तो दोस्तों आप इसी वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देख लेना, आपको भी समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक भी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब कर देना और आपको पास में बेल आइकन घंटी दिखाई दे रही उसको भी ऑल पर प्रेस कर देना। और दोस्तों सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, आपको कोई पैसा को चार्ज नहीं कटेगा, तो सब्सक्राइब बटन जरूर दबा देना। उसके बाद गाइस आप अपने मोबाइल में सबसे पहले फेसबुक को ओपन कर लेना, यानी अपने मोबाइल में फेसबुक अकाउंट को ओपन कर लेना। उसके बाद गाइस आप अपने मोबाइल में अपनी फेसबुक प्रोफाइल को ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों अपने मोबाइल में फेसबुक प्रोफाइल को ओपन कर रहे हो तो गाइस आपको यहाँ पर प्रोफाइल पर टैप करोगे तो भी गाइस आपको यहाँ पर प्रोफाइल डिलीट करने का बटन हमको कहीं नहीं दिखाई दे रहा। तो अपने मोबाइल में प्रोफाइल फ़ोटो को डिलीट कैसे कर सकते हैं, तो गाइस आपको यहाँ पर कैमरे के बटन पर क्लिक कर लेना और दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा सीन प्रोफाइल पिक्चर, उस पर आपको क्लिक कर लेना। जैसे उस पर क्लिक करके आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर कोने में थ्री डॉट का बटन दिखाई दे रहा, उस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा डिलीट फोटो, उस पर आपको क्लिक करके आपको यहाँ पर डिलीट पर क्लिक कर लेना। जैसे उस पर क्लिक कर लोगे तो गाइस आपकी प्रोफाइल DP होगी या प्रोफाइल फ़ोटो होगी वो डिलीट हो जाएगी। तो दोस्तों आप भी अपने मोबाइल में प्रोफाइल फ़ोटो को डिलीट करना चाहते हैं तो इस प्रकार कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और दोस्तों आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइबर ज़रूर कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।